हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट वेलकम है सेशन हमारे। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator. और आज हम बात करेंगे पूरे साल भर में इंडिया में जो भी फेस्टिवल्स हुए, किस स्टेट में हुए, उसकी लिस्ट पर हम बात करेंगे। गाइस, अगर आप पिछले साल railway का पेपर उठाकर देख लीजिए या किसी भी एग्जाम का, एक क्वेश्चन जरूर आता है। railway के एग्जाम में एक दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आ जाते हैं कि किस स्टेट में कौन सा फेस्टिवल हुआ। तो सेशन काफी इंपॉर्टेंट होगा, आप चाहे तो लास्ट ईयर के पेपर देख लीजिएगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलेंगे आपको। दैट्स वाई पूरी कंपाइल लिस्ट आपके सामने है। तो गाइस, हम बात करने वाले हैं फेस्टिवल्स के, किस स्टेट में कौन सा फेस्टिवल पूरे साल भर सेलिब्रेट हुआ। फॉर एग्जाम्पल, जैसे Harela festival, it is very important question और ये हर साल एग्जाम में आता है हरेला फेस्टिवल। और हरेला फेस्टिवल जो है ये उत्तराखंड में सेलिब्रेट किया जाता है। रही बात उत्तराखंड की, तो गंगा कायक फेस्टिवल भी इस बार देवप्रयाग उत्तराखंड में हुआ और फूलदेई फेस्टिवल भी उत्तराखंड में हुआ, ठीक है। उसके अलावा गाइस ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल की बात करें तो ये पहली बार केरला ने first time dragon fly festival को सेलिब्रेट किया है, तो ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है। केरला की बात करें, अतुकल पोंगल फेस्टिवल, अतुकल पोंगल फेस्टिवल ये कहां पर हुआ? केरला में हुआ। और ओनम फेस्टिवल केरला में हुआ। ओनम फेस्टिवल ही काफी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जाता है। तो ओनम फेस्टिवल के लिए, ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल के लिए और हरेला फेस्टिवल के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। उसके अलावा और भी लिस्ट मैंने आपको यहाँ पर दे दी है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, और अब बात करते हैं शिलोंग की। तो India international cherry blossom festival ये हर साल शिलोंग में होता था, बट ये इस बार कैंसिल हो गया है। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये बन सकता है कि इन, ये इंटरनेशनल चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल जो कैंसिल हुआ वो किस स्टेट का फेस्टिवल था। इसके अलावा का पोमब्लैंक नॉकक्रेम, नाम थोड़ा सा टफ है, ये भी शिलोंग मेघालय में हुआ इस बार। नागालैंड की बात करें तो हॉर्निबल फेस्टिवल ये नागालैंड में होता है और ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में हमेशा आता है। कटी बिहू की बात करें गाइस, बिहू, बिहू वर्ड तो असम, आप लोग इससे परिचित होंगे, असम का कल्चरल डांस है बिहू। तो बिहू अगर आपको याद है तो आप ये क्वेश्चन कर ले जाओगे। तो कटी बिहू कहां पर हुआ? असम में हुआ। इसके अलावा माघ बिहू हार्वेस्ट फेस्टिवल भी असम में हुआ। और सिक्किम की बात करें तो पैंग लहपसोल फेस्टिवल, ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया। लहपसोल फेस्टिवल ये किस, किस स्टेट का है? तो ये भी सिक्किम का है। तो एक दो तीन, तीन पॉइंट हमने आपको बता दिए। चलिए, हालांकि सारे इंपॉर्टेंट है, अगर याद कर रहे हो तो पूरे याद कर लो, है ना। बट लेकिन आपका हॉर्निबल और आपका ये पैंग लब लहपसोल फेस्टिवल और ये आपका India international cherry blossom festival, ये तीनों पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। आपसे पूछा है कि बुक्सा बर्ड फेस्टिवल किस स्टेट में होता है? बुक्सा, तो बुक्सा एक्चुअली क्या है ना गाइस, ये बुक्सा नेशनल पार्क है और ये कहां पर है? ये आपका वेस्ट बंगाल में है, अलीपुर द्वार में है। तो बुक्सा बर्ड फेस्टिवल भी अलीपुर द्वार वेस्ट बंगाल में हुआ। केंडुली फेस्टिवल, केंडुली मेला एक बड़ा फेमस मेला है वेस्ट बंगाल का, तो ये कहां पर हुआ? वेस्ट बंगाल में हुआ। इसके अलावा इंटरनेशनल चिल्ड्रन फिल्म फेस्टिवल ये भी कोलकाता में इस बार हुआ।
आइए आगे बढ़ते हैं एमपी की। First edition of the Mandu festival, ये पहला एडिशन है, जब भी पहला होता है तो वो हमेशा एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो first edition of the Mandu festival ये मंडू मध्य प्रदेश में हुआ। नमस्ते ओरछा, ओरछा गाइस आपने अभी कुछ दिन पहले सुना होगा कि ग्वालियर और ओरछा को यूनेस्को ने अपने हेरिटेज सिटी लिस्ट में शामिल कर लिया। ओरछा कहाँ पे है? एमपी में है। तो नमस्ते ओरछा फेस्टिवल ओरछा मध्य प्रदेश में हुआ। Nimad chilli festival, actually Madhya Pradesh में एक चिली मतलब मिर्च होती है, नीमाड, नीमाद बोलते हैं उसे हिंदी में, नीमद बोलते हैं। तो नीमद चिली फेस्टिवल इसलिए सेलिब्रेट किया गया बिकॉज वहां के चिलीज को ग्लोबल लेवल पे पहचान दिलानी थी। तो ये भी कहां पर हुआ? मध्य प्रदेश में हुआ। और मध्य प्रदेश में कहां पर हुआ? खार गांव जगह पे हुआ, खार गांव, ठीक है, नीमच चिली फेस्टिवल। आगे बढ़े, नेशनल ट्राइबल डांस फेस्टिवल ये कहां पर हुआ? छत्तीसगढ़ में हुआ, रायपुर में। चंद चक्रधर फेस्टिवल कहां पर हुआ? छत्तीसगढ़ में हुआ। Losar festival UT of Ladakh में हुआ। भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव कहां पर हुआ? ये अगरतला त्रिपुरा में हुआ था, ये आप याद कर लीजिएगा, भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव, ठीक है। और third Chitra Bharati film festival कहां पर हुआ? एक बार मैं स्क्रीन से हटता हूं, आप ध्यान से देख लो। ये गुजरात यूनिवर्सिटी इन अहमदाबाद गुजरात में हुआ तीसरा चित्रा भा, चित्र भारती फिल्म फेस्टिवल। तो national tribal dance festival, Chakradhar समारोह, ये दोनों छत्तीसगढ़ में हुए। लोजर फेस्टिवल लद्दाख में हुआ। भारत बांग्ला पर्यटन उत्सव कहां पर हुआ? अगरतला में हुआ। और तीसरा चित्र भारती फिल्म फेस्टिवल कहां पर हुआ? ये अहमदाबाद गुजरात में हुआ। आगे बढ़ते हैं गाइस, नेक्स्ट पॉइंट। यहां पर आप देख लीजिए, आपको दिखाई पड़ रहा होगा, यहां पर एक फेस्टिवल की हम बात कर रहे हैं जो गांधीनगर गुजरात में हुआ। इसका नाम क्या है? इसका नाम है वसंतोत्सव फेस्टिवल। वसंत उत्सव फेस्टिवल कहां पर हुआ? गांधीनगर गुजरात में हुआ। रन, रन एक जगह है कच्छ गुजरात में, रन उत्सव कहां पर हुआ? कच्छ गुजरात में हुआ। होला मोहल्ला फेस्टिवल, होला ये बेसिकली पंजाब में होता है, पंजाब में आनंदपुर साहब है वहां पर हुआ। और thirty first international kite festival कहां पर हुआ? तो ये हुआ साबरमती रिवर फ्रंट अहमदाबाद गुजरात में हुआ, ठीक है। एक बार आप देख लें पूरी इंफॉर्मेशन। वसंत वसंत उत्सव फेस्टिवल, रन फेस्टिवल, ये दोनों गुजरात में हुए। होला आनंदपुर में हुआ पंजाब में। और thirty first international kite festival कहां पर हुआ? ये भी गुजरात में हुआ। चलिए वापस मैं स्क्रीन पे आता हूं, आगे बढ़ते हैं। जो कुटपुई फेस्टिवल, ये मिजोरम गुजरात में हुआ, ठीक है। छपछर कुट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कुट वाला, तो ये मिजोरम में हुआ। लुई एंगई नी, लुई गई नी, लुई गई नी ये फेस्टिवल है, मणिपुर का फेस्टिवल है। नगोबा, नगोबा जात्रा ट्राइबल फेस्टिवल तेलंगाना में हुआ, नगोबा जात्रा ट्राइबल फेस्टिवल तेलंगाना में हुआ। फगली फेस्टिवल हिमाचल प्रदेश में हुआ, ठीक है। तो देखो, जो कुटपुई फेस्टिवल मिजोरम में, छपछर कुट मिजोरम में, लुई गई नी मणिपुर में, नगोबा जात्रा फेस्टिवल तेलंगाना में और फगली फेस्टिवल हिमाचल प्रदेश में हुए।
अच्छा, त्रिपुरा में भी पहली बार हॉर्नबिल फेस्टिवल हुआ। तो देखिए, अगर हॉर्नबिल फेस्टिवल की आप बात करेंगे तो हॉर्नबिल फेस्टिवल कहां पर होता है मैं आपको दिखाता हूं यहां पर, देखिए ध्यान से देखिएगा। अगर हम बात करें हॉर्नबिल फेस्टिवल की तो बेसिकली हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड का फेस्टिवल है, लेकिन इस बार क्या हुआ, इस बार त्रिपुरा ने भी अपना हॉर्नबिल फेस्टिवल सेलिब्रेट किया, पहला एडिशन। तो दोनों में कंफ्यूज आपको नहीं होना है। अगर फर्स्ट एडिशन पूछेगा त्रिपुरा, नॉर्मल पूछेगा तो आंसर आपको नागालैंड देना है, आपको पता है। हम्पी फेस्टिवल कर्नाटका में हुआ, बूंदी फेस्टिवल राजस्थान में हुआ, मत्स्य फेस्टिवल राजस्थान में हुआ, सोनेपुर मेला बिहार का मेला है, टुलिप फेस्टिवल कश्मीर में हुआ। ट्यूलिप ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, कई बार पूछा गया है, ठीक है। तो त्रिपुरा वाला पॉइंट याद रखिएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है। इसके अलावा गाइस बात करते हैं तमिलनाडु की, तो चित्र चित्रई फेस्टिवल, चित्रई फेस्टिवल तमिलनाडु का फेस्टिवल है इस साल। मोपिन फेस्टिवल अरुणाचल प्रदेश में, गोवा में हुआ सिग्मो फेस्टिवल, सिग्मो। गुड़ी पड़वा शोभा यात्रा मुंबई में हुआ, ये एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। काला घोड़ा लास्ट ईयर railway के एग्जाम में पूछा गया था, मुंबई में ये हुआ। तो Chithirai festival, Mopin festival, Shigmo festival, Gudi Padwa Shobha Yatra festival, Kala Ghoda art festival, ये सब आपका कहां पर हुआ, ये मुंबई में हुआ। और ये स्टेट रिगार्डिंग स्टेट जो है, कंसर्निंग स्टेट, ये आपको यहाँ पे मेंशन किए ही गए हैं, ठीक है। और देख लेते हैं सूरज कुंड मेला, ये भी एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, फरीदाबाद में हर साल होता है। पोंगल कहां पर हुआ, तो पोंगल देखो पूरे तमिलियंस का है, लेकिन अगर मान लीजिए स्टेट पूछेगा तो तमिलनाडु, तो पोंगल पूरे साउथ इंडिया में मनाया जाता है, तमिलियंस का, तमिल लोगों का ये मेन फेस्टिवल है। धनु यात्रा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, उड़ीसा में ये हुआ। और नुखाई जुहार ये भी उड़ीसा में हुआ, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, जिस पर मैंने अलग से टिक किया, मेंशन किया है, वो सब जरूर पढ़ के जाइएगा, आपके एग्जाम में एक नंबर का दो नंबर का जरूर पूछा जाएगा। और गाइज मेरा नाम Abhijeet Mishra है, आप मुझे अनअकैडमी पर फॉलो कर सकते हैं, मैं वहां पर पढ़ाता हूं, तो मेरे सारे क्लासेस के notifications आपको मिलते रहेंगे। और गाइज अगर आप bank exams की तैयारी कर रहे हैं या आपके कोई दोस्त या सखी सहेलियां, तो उन्हें आप रिकमेंड कर सकते हैं। हमारा नया चैनल है bank Ladder, जहां पे नासा टीम आपको पढ़ाती है। NASA, N for Narendra sir English के लिए, A for Abhijeet sir GA के लिए, S for Sachin sir reasoning के लिए, और A for Amit sir math के लिए। ये हमारी नासा टीम है, तो आप इसको फॉलो कर सकते हो फॉर योर bank एग्जामिनेशन। और गाइज अगर आप Current Affairs पढ़, पढ़ना चाहते हो तो मैं मॉर्निंग में सेवन ए एम पे Bank Ladder पे Daily Current Affairs भी पढ़ाता हूं, तो आप मुझे वहां भी फॉलो कर सकते हैं for the current affairs. Thank you so much guys, I hope कि ये शॉर्ट वीडियोस और ये लिस्ट आपको आपके एग्जाम में सफलता दिलाने में मदद करेगी। Thank you so much guys, अपना ख्याल रखिए।